हम बढ़ने class 10 chemistry chapter 2 acids, basis and salts आज का जो हमारा topic है वो यह है कि mineral acid का industrial use क्या है तो mineral acid का industrial use बहुत ज़्यादा है immense role है हमारी country का development या फिर बोल सकते हैं कि all over the globe पुरे विश्व में mineral acid का use बहुत बढ़ा है काफी सारे developmental works वो चाहे जिस criteria के हो इन ही से होते है mineral acid के द्वारा होते है and that is why H2SO4 is one of the acid which is called as king of all the acid king of all the chemicals सभी chemicals का राजा कौन के हाखा गया है H2SO4 को भाई किसी को राजा हम क्यों बोलते हैं आप समझ सकते हैं यहां से जो मैं question पूछा हूँ उस question का आप खुद से आंसर दीजे उसकी बाद H2SO4 पर गौर करिए आपको पता चलेगा कि भाई H2SO4 के अंदर उस तो characteristics होगी जिसके वज़े से इसको राजा बोला जा रहा है तो H2SO4 का जो use है वो बहुत बढ़ा है बहुत सारे industrial use होता है अगर हम बात करें फिलाल के लिए तो जो main mineral acid पर हम चर्चा करेंगे वो यह है कि H2SO4, HNO3 HCL इन सब का use कहा होता है तो हमने इस slide में सभी का use लिख दिया है आइदर H2SO4 और HNO3 और HCL और आप एक बात ज्यान से देखेंगे कि इनका role, इनका जो use है वो साफ साफ हमारी daily life में भी दिखता है अगर हम sulfuric acid की बात करें तो fertilizers, paints, dyes, chemicals, plastics, synthetik fibers detergents, explosive इन सब में use हो रहा है H2SO4 तो आप देख सकते हैं कि we used to use fertilizers we used to use dyes फिलाल आप कभी जाएंगे किसी mill में cotton mill में तो आप वहाँ पे dyes का use देखेंगे immense rule होता है आप जो color color के कपड़े पहनते हैं it is just because of these dyes either maroon और pink और yellow और green ये सभी color dyes के मदद से देए जाते हैं और dyes को manufacture करने में H2SO4 का बहुत बड़ा योगदान है chemicals कई सारे chemicals हैं even medicines also next plastics we used to nowadays we are using plastic in each and every appliance फिलाल के लिए मेरे हिसाब से तो approximately 70 to 80% चीजे हम लोग plastic use कर रहे हैं जैसे अगर हम बात करें और simple अगर स्टार्ट करें तो kitchen materials है चाहे sofa bed चाहे हम AC cooler की बात करें चाहे switches की बात करें चाहे wires की बात करें सभी जग़ प्लास्टिक्स का immense role है बहुत ज़्यादा either hospital equipments like oxygen mask सभी जग़ प्लास्टिक का बहुत use हो रहा है और ये प्लास्टिक को बनाने में कौन यूद मदद कर रहा है no doubt H2SO4 next आता है synthetic fiber synthetic fibers जैसे rayon, nylon आप देखे होंगे कि कई सारी लोग जो एथलीट से बिलॉग करते हैं वो लोग ऐसा कपड़ा बहनते हैं तो ये कैसे बनते हैं ये कपड़े सूज ये सारी चीजे nylon और rayon की मदद से possible आपने obviously रोप देखा होगा rope climbing के लिए जो rope use होता होगा वो होता है उसके लिए भी nylon और rayon का use होता है across each and every material we are using these chemicals chemical derivatives which belong from H2SO4 next आता है हमारा nitric acid HNO3 HNO3 का use कहा कहा करते हैं देखे अब देखो याद करनी के कोई जरूर नहीं है एक बात समझ लो इसको अपने आप याद हो जाएगा भई H2SO4 भईया बतायती है कि हमारे daily life में use हो रहा है तो हम daily life में क्या क्या यूज करते हैं plastic यूज करते हैं synthetic fibers यूज करते हैं और paints को यूज करते हैं ये सारी चीज़े क्या हैं ये किससे belong कर रही है ये S2SO4 से बन रही है next जाता है हमारा जो nitric acid में हमने देखा कि fertilizer देखो यहां भी fertilizer को बनाने में कौन मदद कर रहा है हमारा nitric acid next explosive like TNT prime hydrotolium plastics, dyes देखो यहां भी देख रहु हो न approach the use of nitric acid and sulfuric acid are common ये बात आप बहुत अच्छे से देख सकते हैं और exam में लिप भी सकते हैं अगला आता है hydrochloric acid तो hydrochloric acid का जो use करते हैं वो हम जो steel के उपर oxide layer जन्मी होती है उसको remove करने के लिए I will post a video में description में एक link देढ़ूंगा जिससे आप ये देखेंगे कि किस तरीके से oxide के layer को हटाया जाता है किसकी मदद से HCL की मदद से next आता है हमारा dye stuff देखो अगें dye, textile, leather, industries and food यहां भी HCL का use होता है देखो अगर आपको अभी भी नहीं समझना आ रहा है तो एक चीट से आप समझ सकते हो सबसे बिलिए ये देखो कि H2O4 से हमें क्या क्या मिल रहा है hydrogen मिल रहा? sulfur मिल रहा है oxygen मिल रहा है तो तीनों को हम अलग अलग युज कर सकते है next SO4 मिल रहा है sulfate sulfate का भी youse हो सकता है hydrogen मिल रहा है hydrogen का भी us holiness अब बात आती है ano 3 nitrate मिल रहा है फिर अगे nitrogen oxygen authorized समझ रहा हो ना तो किस तरीके से हम अलग-अलग इसको तोड़ करके हम यूज कर सकते हैं, चाहे अगर हम radical nitrate की बात करें तो उसको यूज कर रहे हैं, अगर हम simple एक element की बात करें तो nitrogen oxygen और hydrogen हो गया हमारा, तो अलग-अलग चीजों से अलग-अलग प्रकार की materials बनती हैं, इसी वज़े से इनक में disinfectant के रूप में, ऐधर drinking water की बात करें, चाहे हम disinfectation की बात करें, आजकल तो बहुत ज्यादा आप use देख सकते हैं, chlorine का, जो ये समय चल रहा है, COVID-19 का, उस समय में disinfectation बहुत ज़रूरी है, और उसके लिए chlorine बहुत बड़ा रोल अपना रहा है, नेक्स्ट, for removing, removing oxide film layer, ये त पूसिस करोगे, तब बहुत अच्छे से समझोगे, और इसके लिए आपको ये चीज़ करना चाहिए, मेरे हिसाब से, आप बिल्कुल देखी गए वो वीडियो, ज्यादा मैं कभी नहीं आपका time लेना चाहूँगा, दो से ती मिनट का मैं experiment video अक्सर अपने सारे वीडियो म मैं डाला करता हूँ, लिंक दे दिया करता हूँ, तो आप देख सकते हैं उसको, hopes हो कि copyright ना आए, ऐसा कुछ होता है, तो मैं आगे देखूंगा, लेकिन तब तक के लिए जब तक अब लेवल है, तब तक आप देख सकते हैं, thank you.